Welcome back to my channel viewers. आज के इस वीडियो में हम लोग मैथ के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे CTET एग्जाम के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ।
क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर वन है, सोनू के पास पाँच दर्जन टॉफ़ियाँ हैं। उसने इसका वन बाई थ्री भाग अमिता को, टू बाई फाइव भाग अनिल को और वन बाई ट्वेल्व भाग हमीदा को दे दिया। सोनू के पास बची टॉफ़ियों की संख्या। तो यहाँ पे सोनू के पास कितनी टॉफ़ियाँ हैं? पाँच दर्जन। एक दर्जन में कितनी टॉफ़ियाँ आएंगी? बारह आएंगी। पाँच दर्जन में पाँच दर्जन कैसे निकालेंगे? ट्वेल्व को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए पाँच से, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे? सिक्सटी आ जाएगा। यानी कि सोनू के पास टोटल कितनी टॉफ़ियाँ हैं? सिक्सटी टॉफ़ियाँ हैं। उसने इसका वन बाई थ्री भाग अमिता को, यानी कि साठ को जब आप मल्टीप्लाई कर देंगे वन बाई थ्री से, तो आपको पता चल जाएगा कि अमिता को उसने कितनी टॉफ़ियाँ दी। तो सिक्सटी से, यानी कि थ्री को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, तो थ्री टू ज़ा सिक्स ज़ीरो, यानी कि ट्वेंटी टॉफ़ियाँ उसने अमिता को दी। उसके बाद साठ में से टू बाई फाइव भाग उसने अनिल को दे दिया, यानी कि फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यानी कि ट्वेल्व इंटू टू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फोर टॉफ़ियाँ उसने अनिल को दे दी। उसके बाद उसने हमीदा को कितना दिया? साठ में से वन बाई ट्वेल्व भाग दिया। ट्वेल्व फाइव ज़ा कितना होता है? सिक्सटी होता है, यानी कि पाँच टॉफ़ियाँ उसने हमीदा को दे दी। अब यहाँ पे जोड़ लेते हैं, बीस टॉफ़ियाँ उसने अमिता को दी, अनिल को कितनी दी? ट्वेंटी फोर दी, और उसने हमीदा को पाँच दी। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? यहाँ पे टोटल आ जाएगा फोर्टी नाइन टॉफ़ियाँ। और उस सोनू के पास कितनी टॉफ़ियाँ थी? साठ टॉफ़ियाँ थी। तो साठ में से आप माइनस कर दीजिए फोर्टी नाइन को, तो कितना आ जाएगा? सिक्सटी, सिक्सटी में से जब आप फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो इलेवन बचेगा, यानी कि सोनू के पास कितनी बची टॉफ़ियाँ? इलेवन बची। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू है, यदि one zero zero one into one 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 is equal to one one zero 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 plus eleven into dash, यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी संख्या होगी। तो सबसे पहले इस इक्वेशन को क्या करें, ऐसे ही एज it is लिख लें। तो one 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 into one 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 is equal to one one zero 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 plus eleven into dash, यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करें आप, सबसे पहले इसको मल्टीप्लाई कर लें। तो इसको मल्टीप्लाई करिए one zero zero one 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 one, यानी कि वन वन ज़ा वन, वन ज़ीरो ज़ीरो वन, तो इसी तरह से तीनों हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा one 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 one, छः बार वन आ जाएगा।
Minus one one zero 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 is equal to eleven x. यहाँ पे हमने मान लिया एक्स, तो यहाँ पे क्या हुआ इलेवन एक्स। अब इसमें से इसको माइनस करिए कितना आ जाएगा, इसको माइनस करेंगे तो वन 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 चार बार वन आ जाएगा is equal to eleven x. तो simple x is equal to क्या हो जाएगा one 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 upon one eleven, तो इसको डिवाइड कर दीजिए कितना आ जाएगा वन ज़ीरो वन, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आई वन ज़ीरो वन, जो कि यहाँ पे ऑप्शन तीसरा दिया है। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन तीसरा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री है यदि one five two zero one में से फाइव का स्थानीय मान प्लस टू सिक्स फाइव नाइन में से सिक्स का स्थानीय मान is equal to seven into dash. यहाँ पे मान लिया हमने एक्स, यानी कि यहाँ पे बताना है कि फाइव का स्थानीय मान क्या होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे फाइव के बाद जितनी भी डिजिट होती हैं उतनी ज़ीरो कर दीजिए, तो यहाँ पे तीन है यानी कि फाइव का स्थानीय मान क्या हो जाएगा फाइव थाउजेंड हो जाएगा। और यहाँ पे सिक्स के बाद कितनी डिजिट है, दो, दो डिजिट है, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा छः सौ, यानी कि पाँच हज़ार प्लस छः सौ कितना हो जाएगा ये पाँच हज़ार छः सौ हो जाएगा जोड़ने पर। इज इक्वल टू यहाँ पे क्या है सेवन एक्स माना तो यानी कि सेवन एक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक्स निकाल लीजिए, एक्स की वैल्यू यानी कि fifty six zero zero upon seven कितना आंसर आ जाएगा ये सेवन एट ज़ा कितना होता है फिफ्टी सिक्स होता है, यहाँ पे सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स जीरो जीरो यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, एक्स की वैल्यू निकल के आ गई आठ सौ। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ हो जाएगा चौथा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर है यदि थर्टी सिक्स और फोर्टी एट के सार्वधनात्मक गुणनखंडों का गुणनफल is equal to nine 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 plus nine into dash है तो रिक्त स्थान में संख्या होगी, यानी कि इस स्थान पर रिक्त स्थान जो है इस पे कौन सी संख्या आएगी। तो इससे यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, सार्वधनात्मक गुणनखंडों का गुणनफल, यानी कि सबसे पहले आपको इसके फैक्टर्स करने होंगे। तो थर्टी सिक्स का फैक्टर क्या क्या होता है, थर्टी सिक्स वन से जाएगा, टू से जाएगा, थ्री से भी जाएगा, फोर से जाएगा, सिक्स से जाएगा, नाइन से जाएगा, उसके बाद ये नाइन, नाइन के बाद ट्वेल्व से जाएगा, उसके बाद एटीन से भी जाएगा और ये थर्टी सिक्स से भी जाएगा। तो यहाँ पे इसके फैक्टर कर लिए, अब हम लोग फोर्टी एट का भी कर लेते हैं। फोर्टी एट भी वन से जाएगा, टू से जाएगा, थ्री से जाएगा, फोर से जाएगा, सिक्स से जाएगा, उसके बाद एट से भी जाएगा, देन उसके बाद ये ट्वेल्व से जाएगा, सिक्सटीन से जाएगा, ट्वेंटी एट से जाएगा और फोर्टी एट से जाएगा। तो ये हुए फोर्टी एट के गुणनखंड। यहाँ पे कह रहे हैं कि सार्वधनात्मक गुणनखंडों का गुणनफल, यानी कि आपको इसको मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले आप देखिए कि इन दोनों ही फैक्टर में क्या क्या कॉमन है। तो वन कॉमन है, सेकंड भी कॉमन है, तीसरा भी कॉमन है, चौथा सिक्स बी ट्वेल्व बी, यानी कि one into two into three into four into six into twelve is equal to क्या दिया है, nine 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 plus nine और खाली जगह में यानी कि जो रिक्त स्थान है उसको मान लिया एक्स, यानी कि नाइन एक्स हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो ट्वेल्व सिक्स ज़ा कितना होता है, ट्वेल्व सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा कितना होता है, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व का टू, वन कैरी, सिक्स वन ज़ा सिक्स सेवन, यानी कि बहत्तर आया। अब बहत्तर को मल्टीप्लाई कर लीजिए फोर से, फोर टू ज़ा कितना होगा, एट हो जाएगा, फोर सेवन ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, तो यानी कि टू एट्टी एट आ गया। अब ये टू एट्टी एट को थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स का सिक्स, टू कैरी, थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन एट, यानी कि कितना आया, एट सिक्सटी फोर आ गया। अब एट सिक्सटी फोर को टू से कर लीजिए, eight sixty four into two, two four ज़ा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व का टू, वन कैरी, टू एट ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन, यानी कि कितना आ गया, सत्रह सौ अट्ठाईस आ गया। मल्टीप्लाई करने पर आ गया सत्रह सौ अट्ठाईस is equal to nine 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 plus nine x. अब क्या होगा, ये नाइन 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 को माइनस कर दीजिए सत्रह सौ अट्ठाईस में, सत्रह सौ अट्ठाईस minus nine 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 is equal to nine x. Okay, तो अब हम लोग सबसे पहले यहाँ पे सत्रह सौ अट्ठाईस को माइनस कर देंगे नाइन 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 में, तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखिए नाइन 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 में जब आप माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन ट्वेंटी नाइन। ओके, तो यहाँ पे अब सेवन ट्वेंटी नाइन को आप नाइन से डिवाइड कर दीजिए। ओके, नाइन एट ज़ा कितना होता है, सेवेंटी टू होता है, और नाइन वन ज़ा नाइन, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, एक्स की वैल्यू निकल के आ गई एट्टी वन। ओके, समझ में आया आप लोगों को, यानी कि जो माइनस करने पे कितना आ गया था, माइनस करने पे सेवन ट्वेंटी नाइन आ गया था। सेवन ट्वेंटी नाइन को जब आप नाइन से डिवाइड करेंगे, नाइन एट ज़ा कितना होता है, सेवेंटी टू होता है, और नाइन वन ज़ा नाइन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, यानी कि रिक्त स्थान पे कौन सी कौन सी आएगी संख्या, एट्टी वन आएगी, जो कि यहाँ पे ऑप्शन वन दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option one.
Question number five देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यदि two six six seven nine को थर्टी नाइन से भाग देने पर तथा two nine four zero five को थर्टी फोर से भाग देने पर प्राप्त शेषफलों के अंतर को अट्ठारह से भाग दिया जाए तो शेषफल होगा। सिंपल यहाँ पे कह रहे हैं कि जब आप इस संख्या को थर्टी नाइन से भाग देंगे तो जो रिमाइंडर बचेगा, जो शेषफल बचेगा, उसका टू नाइन फोर ज़ीरो फाइव से भाग देने पर जो शेषफल बचेगा उससे अंतर, यानी कि आपको उससे माइनस करना पड़ेगा तभी आपको अंतर पता चलेगा। तो उसके अंतर को आपको 18 से भाग देना है और उसके बाद जो शेषफल बचेगा वो इसका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। तो सबसे पहले क्या करें हम लोग, इसको भाग दे लेते हैं। तो यहाँ पे लिखिए two six six seven nine, इसको किससे भाग देना है, थर्टी नाइन से डिवाइड करना है। तो थर्टी नाइन थर्टी नाइन कितनी बार में जाएगा ये? सिक्स बार में जाएगा। कितना होता है? टू थर्टी फोर हो जाएगा। इसको माइनस करिए, छः में से चार जाएगा दो, छः में से तीन जाएगा, तीन बचेगा। यहाँ पे उतारा सेवन। अब कितनी बार में जाएगा? एट बार में जाएगा, यानी कि तीन सौ बारह। थर्टी नाइन एट से कितना होता है? तीन सौ बारह होता है। तो इसको माइनस करिए, कितना आ जाएगा? आ जाएगा यहाँ पे फाइव, टू में से वन गया वन, यानी कि पंद्रह, एक और यहाँ पे उतारा नाइन। अब कितनी बार में जाएगा ये? अब जाएगा ये चार बार में। चार बार कितना है? यानी कि वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। थर्टी नाइन फोर ज़ा कितना होता है? One thirty, one fifty six होता है। तो कितना रिमाइंडर बचा? बचा यहाँ पे तीन रिमाइंडर, यानी कि इसको भाग देने पर रिमाइंडर कितना बचा? तीन बचा। अब हम लोग सेकेंड वाला भी कर लेते हैं। ओके, तो पहला का बचा तीन रिमाइंडर, इसको ध्यान रखिएगा। दूसरा क्या दिया है संख्या? दूसरा दिए है two nine four zero five, इसको भाग देना है थर्टी फोर से। ओके, तो इसको भाग दे देते हैं। यहाँ पे कितनी बार में जाएगा? ये भी एट बार में जाएगा। Two seventy two, thirty four eight ज़ा कितना होता है? टू सेवेंटी टू होता है। इसको माइनस कीजिए, फोर में से टू गया टू, नाइन में से सात गया कितना आएगा? टू आएगा। इसके बाद जीरो उतार लिया। अब कितनी बार में जाएगा ये? अब छः बार में जाएगा। थर्टी फोर सिक्स का कितना होता है? दो सौ चार होता है। तो इसको माइनस करिए कितना आएगा? सिक्स आएगा यहाँ पे, और वन में से जीरो गया वन, यानी कि वन सिक्स और एक यहाँ पे उतार लिया वन सिक्सटी फाइव। अब कितनी बार में जाएगा ये? अब जाएगा ये फोर बार में। फोर बार में गया यानी कि कितना होता है? वन थर्टी सिक्स। तो वन फिफ्टी फोर में से जब आप वन थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो कितना रिमाइंडर बचेगा? ट्वेंटी नाइन, यानी कि सेकेंड वाले का रिमाइंडर कितना आया? ट्वेंटी नाइन। अब यहाँ पे कह रहे हैं इन दोनों का अंतर, इन दोनों प्राप्त शेष फलों का अंतर, यानी कि अब आपको ट्वेंटी नाइन में से थ्री को माइनस कर देना है, तो नाइन में से थ्री जाएगा सिक्स बचेगा, टू का टू, तो कितना आया यहाँ पे? ट्वेंटी सिक्स। अब ट्वेंटी सिक्स को अट्ठारह से भाग देना है। ट्वेंटी सिक्स को जब आप अट्ठारह से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? अट्ठारह से भाग दीजिए, ओके एट्टीन, ओके वन बार जाएगा एट्टीन, तो कितना बचेगा यहाँ पे? छः, यहाँ पे सोलह में से आठ जाएगा, कितना बचेगा? सोलह में से आठ जाएगा तो यहाँ पे आठ बचेगा। टू यहाँ पे कितना आया? जीरो, वन, वन में से वन गया जीरो, यानी कि कितना रिमाइंडर बचा? आठ बचा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन हो जाएगा, क्योंकि आपको यहाँ पे रिमाइंडर बताना था कि जो इसका डिफरेंस है शेष फलों में जो अंतर है उसको जब आप अट्ठारह से भाग देते हैं, यानी कि डिफरेंस कितना आया था? ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स को जब आप अट्ठारह से भाग देते हैं तो रिमाइंडर कितना बचता है, यानी कि शेषफल कितना बचता है? आठ बचता है, जो कि इसका आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन हो जाएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यदि 112 इकाई प्लस बारह हज़ार इज इक्वल टू ग्यारह हज़ार बारह प्लस डैश दहाई है, तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, 112 इकाई यानी कि इकाई है, यानी कि यही रहेगा, 112 ही रहेगा। फिर क्या कह रहे हैं, 12,000, तो यहाँ पे लिख लीजिए 12,000 इज इक्वल टू कितना कह रहे हैं, ग्यारह हज़ार बारह प्लस दहाई है। दहाई मतलब क्या होता है, 10 होता है, तो यहाँ पे 10 लिख लीजिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दहाई है इसमें कौन सी संख्या आएगी, तो ये आपको निकालना है, यानी कि टेन एक्स हो जाएगा ये। 10 तो दहाई है और एक्स मान लिया हमने। तो यहाँ पे किस तरह सॉल्व करेंगे, सबसे पहले इसे ऐड कर लीजिए। 112 को जब आप 12,000 में ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 12,112 हो जाएगा ये, इज इक्वल टू ग्यारह हज़ार बारह प्लस टेन एक्स। तो ये इधर चला जाएगा, माइनस में हो जाएगा, यानी कि बारह हज़ार एक, बारह हज़ार एक सौ बारह में से जब आप ग्यारह हज़ार बारह को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसको माइनस करिए, देखिए टू में से टू गया ज़ीरो, वन में से वन गया ज़ीरो, वन में से ज़ीरो गया वन, टू में से वन गया वन, यानी कि कितना आ जाएगा ये यहाँ पे ग्यारह सौ। तो ग्यारह सौ is equal to ten x हो जाएगा। तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, one one zero zero upon ten. तो इसको डिवाइड, इसको क्या कर लीजिए आप, डिवाइड कर दीजिए। टेन वन ज़ा टेन, टेन वन ज़ा टेन हो जाएगा, फिर टेन वन ज़ा टेन ज़ीरो, तो कितना आ गया एक्स इज इक्वल टू एक सौ दस हो जाएगा आंसर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन फोर दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा एक सौ दस। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है, एक ही माप साइज की तेईस बोतलों में 51 लीटर और 750 मिलीलीटर दूध भरा जाता है। ऐसी 16 बोतलों में दूध की मात्रा है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि तेईस बोतलों में 51 लीटर 750 मिलीलीटर दूध भरा जाता है, तो 16 बोतलों में दूध की क्या मात्रा होगी। तो सबसे पहले आप क्या करें, एक बोतल का निकाल लें। तो एक बोतल का कैसे निकालेंगे, ओके, तो देखिए एक बोतल का किस तरह निकलेगा, यहाँ पे कितना दिया है 51 लीटर। तो 51 लीटर को आप मिलीलीटर में कन्वर्ट कर दीजिए। मिलीलीटर में इसे कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से इसे क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। तो 51 इंटू थाउजेंड प्लस सात सौ पचास मिलीलीटर अपॉन कितना है, तेईस बोतल। तो इस तरह से आप एक बोतल का निकाल लेंगे। तो जब आप इसको क्या करेंगे, 51,750 मिलीलीटर को जब आप डिवाइड करेंगे तेईस से तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 2250 मिलीलीटर। ओके, तो ये निकल के आ गया एक बोतल का। अब क्या करना है, 16 बोतलों का आपको बताना है। तो यहाँ पे आप क्या करें, 2250 को मल्टीप्लाई कर दें 16 से। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 36,000 आ जाएगा, यानी कि 36,000 मिलीलीटर आ जाएगा। और इसको लीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से। जब आप थाउजेंड से इसे डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, यानी कि थर्टी सिक्स लीटर हो जाएगा इसका आंसर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन वन दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन हो जाएगा थर्टी सिक्स लीटर। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसी मानचित्र पर आधा सेंटीमीटर की दूरी भूमि पर 200 किलोमीटर की दूरी को निरूपित करती है। यदि भूमि पर दो नगर 1800 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं तो मानचित्र पर उनकी दूरी क्या होगी? यहाँ पे दिया क्या है? यहाँ पे दिया है कि आधा सेंटीमीटर किसके बराबर है? 200 किलोमीटर के बराबर है। आपको यहाँ पे बताना है कि 1800 किलोमीटर किसके बराबर होगा, कितने सेंटीमीटर के बराबर होगा। तो यहाँ पे देखिए आधे के लिए दिया है 200, यानी कि आधा जब 200 है तो एक कितना हो जाएगा, एक 200 का दुगना हो जाएगा, यानी कि 400 हो जाएगा। तो एक कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा 400। और यहाँ भी पूछ रहे हैं 1800, तो जब आप 1800 को 400 से डिवाइड कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि 1800 किलोमीटर के लिए कितना सेंटीमीटर आएगा। तो यहाँ पे दो से दो कटा, ठीक है। अब इसको डिवाइड कर लीजिए, फोर फोर ज़ा कितना होता है, सिक्सटीन होता है, दो आया, पॉइंट लगाया, ज़ीरो बढ़ाया, फाइव ज़ा कितना होता है, ट्वेंटी होता है, यानी कि ये कट जाएगा, यानी कि कितना आ गया, फोर पॉइंट फाइव आया, यानी कि साढ़े चार। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, साढ़े चार सेंटीमीटर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन फोर दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर हो जाएगा। इसी का दूसरा मेथड देखिए क्या है, अगर आप इस तरह नहीं जानते हैं तो देखिए आधे के लिए कितना दिया है, आधे के आधे के लिए दिया है दो सौ, तो यहाँ पे पूछ रहे हैं अट्ठारह सौ, तो अट्ठारह सौ के लिए कितना होगा, जब आधे के लिए दो सौ दिया है तो एक के लिए कितना हो जाएगा, एक के लिए हो जाएगा चार सौ, एक के लिए हो जाएगा चार सौ, दो के लिए क्या हो जाएगा, चार सौ में आप चार सौ और ऐड कर दीजिए, आठ सौ हो जाएगा। उसी तरह तीन, तीन के लिए कितना हो जाएगा, बारह सौ हो जाएगा। चार के लिए कितना हो जाएगा, सोलह आ जाएगा। और फिर यहाँ पे सोलह के बाद अब हम चार सौ नहीं ऐड करेंगे, अब हमें दो सौ ऐड करना है क्योंकि हमें हमें अट्ठारह सौ का निकालना है। तो दो सौ के लिए तो आधा दिया ही था, यानी कि आधा और, तो कितना हो जाएगा, साढ़े चार। तो इस तरह से भी आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन फोर है, साढ़े चार सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। यहाँ पे बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दिया हुआ है। पहला देखिए क्या दिया है कि एक सेंटीमीटर एक मीटर का शतांश है। शतांश कितना होता है, हंड्रेड होता है। तो देखिए एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो एक सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, एक मीटर का शतांश हो जाएगा, यानी कि सौ हो जाएगा। तो ये तो बिल्कुल सही दिया है। ऑप्शन टू देखिए क्या है, ऑप्शन टू देखिए क्या है। ऑप्शन टू में कह रहे हैं कि एक मिलीलीटर एक लीटर का शतांश है, शतांश यानी कि सौ है। देखिए एक लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं, थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं तो एक मिलीलीटर में वन बाय सौ नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे थाउजेंड होगा। तो यहाँ पे यही स्टेटमेंट क्या है, गलत दिया है। और यहाँ पे आपको क्वेश्चन में बताना था कि कौन सा सही नहीं है, यानी कि इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन टू हो जाएगा। ऑप्शन तीसरा देखिए क्या कह रहा है, ऑप्शन तीसरा कह रहा है कि एक लाख बराबर है एक सौ हज़ार के। एक लाख कैसे लिखते हैं, एक लाख ऐसे लिखते हैं, पाँच ज़ीरो होते हैं एक लाख में। तो यहाँ पे कह रहे हैं एक सौ हज़ार के बराबर है, तो एक सौ हज़ार कैसे लिखेंगे, एक सौ हज़ार यानी कि सौ हज़ार, तो सौ हज़ार भी ऐसे लिखते हैं, यानी कि ये दोनों तो बराबर हुए, तो ये स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन फोर देखिए क्या है, ऑप्शन फोर है कि एक करोड़ बराबर है। एक करोड़ कैसे लिखते हैं, एक करोड़ ऐसे लिखते हैं, एक करोड़ में कितने ज़ीरो आते हैं, सात आते हैं, पाँच दो सात आते हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं एक करोड़ बराबर है एक सौ लाख के, और एक सौ लाख यानी कि एक ला, एक सौ लाख के, तो सौ लिखिए फिर लाख, लाख में कितने होते हैं, पाँच ज़ीरो होते हैं, तो ये भी क्या हुआ, बराबर हो गया, यानी कि ऑप्शन फोर भी करेक्ट है। यहाँ पे इनकरेक्ट कौन सा दिया था, ऑप्शन टू दिया था, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 48 सेंटीमीटर और 21 सेंटीमीटर है। किसी वर्ग की भुजा इस आयत की लंबाई का दो तिहाई है, इनके क्षेत्रफलों का योग है। तो यहाँ पे हम लोगों को दिया क्या गया है, आयत दिया गया है, आयत की लंबाई दी गई है, लंबाई कितनी दी गई है, 48 सेंटीमीटर दी गई है, और चौड़ाई यानी कि ब्रेथ दी गई है 21 सेंटीमीटर। और क्या लिखा है, किसी वर्ग की भुजा इस आयत की लंबाई का दो तिहाई है, यानी कि वर्ग की जो भुजा है वो आयत की लंबाई का दो तिहाई है। आयत की लंबाई कितना दिया है, 48 दिया है, जिसकी वो दो तिहाई है, यानी कि इंटू कर दीजिए टू अपॉन थ्री से दो तिहाई हो जाएगा। तो थ्री से इसको कट करिए, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, और सिक्सटीन इंटू टू कितना होता है, थर्टी टू हो जाएगा। तो यानी कि वर्ग की एक भुजा में पता चल गई थर्टी टू। उसके बाद क्या लिखा है, इनके क्षेत्रफलों का योग है, यानी कि क्षेत्रफल आपको निकालना होगा। तो आयत के क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि लेंथ कितना दिया है 48 और ब्रेथ कितना दिया है 21। तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 48 को जब 21 से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, वन एट ज़ा एट, वन फोर ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्स, टू एट ज़ा कितना होता है सिक्सटीन, वन कैरी, टू फोर ज़ा एट नाइन। ओके, तो इसे ऐड कर लीजिए एट, छः चार दस का ज़ीरो, वन कैरी, नौ, नौ और एक दस, यानी कि कितना निकल के आ गया, एक हज़ार आठ आ गया आयत का क्षेत्रफल, एक हज़ार आठ आ गया। अब हमें वर्ग का निकालना होगा। वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, भुजा स्क्वायर, भुजा यानी कि थर्टी टू, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, कितना आ जाएगा। ओके, अब हम लोग इसका भी स्क्वायर कर लेते हैं।
ओके, तो यहाँ पे अब हम लोग थर्टी टू का स्क्वायर करेंगे। आयत का जो क्षेत्रफल निकला था वो कितना निकला था, एक हज़ार आठ निकला था। तो इसका भी स्क्वायर करिए, थर्टी टू को थर्टी टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन। ओके, तो यहाँ पे फोर आ गया, छः छः बारह का दो, वन कैरी दस, यानी कि वर्ग का जो क्षेत्रफल निकला है वो निकला है एक हज़ार चौबीस और आयत का क्षेत्रफल कितना आया था एक हज़ार आठ। इन दोनों का योग करना है, इनके क्षेत्रफलों का योग करना था, तो इनको जोड़ लीजिए। आठ चार कितना होता है, आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह का दो लिखिए, वन कैरी, टू और एक थ्री, उसके बाद ज़ीरो और टू, यानी कि कितना निकल के आ गया टू थाउजेंड थर्टी टू, जो कि यहाँ पे ऑप्शन वन है, यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा option one.
नहीं आती।
Question number twelve है, एक धनाबाकार बक्सा तेरह सेंटीमीटर लंबा, ग्यारह सेंटीमीटर चौड़ा और नौ सेंटीमीटर ऊंचा है। एक धनाकार बक्से की भुजा बारह सेंटीमीटर है। तनु इन बक्सों में एक सेंटीमीटर भुजा वाले तीन हजार साठ घन पैक करना चाहती है। उन घनों की संख्या जो इनमें पैक नहीं हो पाएंगे वो बताना है आपको। तो यहाँ पे हमें दिया क्या है, देखिए यहाँ पे हमें दिया है घनाभाकार बक्सा, ठीक है, घनाभाकार बक्से की लंबाई दी हुई है, लंबाई कितनी दी हुई है, लंबाई दी है तेरह सेंटीमीटर, चौड़ाई यानी कि ब्रेथ कितनी दी है, ब्रेथ दी है ग्यारह सेंटीमीटर और यहाँ पे हाइट दी है नौ सेंटीमीटर। उसी तरह से यहाँ पे घना है जो उसकी दी हुई है, घनाकार की जो भुजा दी हुई है वो है बारह सेंटीमीटर और यहाँ पे कह रहे हैं कि तनु इन बक्से में एक सेंटीमीटर भुजा वाले तीन हज़ार साठ घन पैक करना चाहती है। तो इसके लिए आपको इनका आयतन पता होना चाहिए। तो घनाभाकार का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth into height होता है। तो इसको हम लोग सबसे पहले निकाल लेंगे, यानी कि आयतन निकाल लेंगे, वॉल्यूम निकाल लेंगे, तभी तो हमें पता चलेगा। तो यहाँ पे देखिए तेरह इंटू ग्यारह इंटू नौ करेंगे कितना आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा एक हज़ार दो सौ एट्टी सेवन। उसी तरह से घन का भी निकालेंगे। घन का जो आयत, आयतन यानी कि वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है भुजा क्यूब, यानी कि बारह का यहाँ पे क्या करेंगे, क्यूब करेंगे। तो जब आप बारह का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह का क्यूब आप करेंगे तो इसका देखिए इसका क्यूब मैं नहीं कर रही हूँ लेकिन मैं बता दे रही हूँ, इसका आंसर आ जाएगा एक हज़ार सात सौ ट्वेंटी एट, यानी कि क्यूब जब आप करेंगे बारह का तो कितना आ जाएगा एक हज़ार सात सौ ट्वेंटी एट। तो देखिए यहाँ पे अट्ठाईस यानी कि एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस यानी कि one thousand seven hundred twenty eight. तो यहाँ पे इन दोनों को आप प्लस कर लीजिए दोनों को, तो यहाँ पे वन टू एट सेवन निकला था घना बकार का आयतन और वन सेवन टू एट निकला था घना का आयतन। तो इनको ऐड कर लीजिए, घनाकार का आयतन निकला था। तो यहाँ पे जब आप इसे ऐड करेंगे देखिए एट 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 और सात, एट एट सोलह होता है, यानी कि ये हो जाएगा पंद्रह।
पंद्रह वन कैरी आठ नौ दस ग्यारह का वन वन कैरी सात आठ नौ दस का ज़ीरो वन कैरी, यानी कि कितना आ जाएगा? तीन हज़ार पंद्रह आ जाएगा। तो ये निकल के आ गया। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि तनु इन बक्से में एक सेंटीमीटर भुजा वाले तीन हज़ार साठ घन पैक करना चाहती है। तो इसको यानी कि घन पैक करना चाहती है, यानी कि वन को आप तीन बार मल्टीप्लाई कर लें तो कितना आ जाएगा? घन है ना, तो घन का जब आयतन करेंगे तो यहाँ पे वन ही आएगा। यानी कि सिंपल आप क्या करें, तीन हज़ार साठ में से माइनस कर दे तीन हज़ार पंद्रह को। तो जब आप तीन हज़ार साठ में से, ओके, तो जब आप तीन हज़ार साठ में से तीन हज़ार पंद्रह को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? फोर्टी फाइव बचेगा, जो कि इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन दिया है? ऑप्शन टू दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option two. Question number thirteen देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, गुणनफल six seven two into thirty six into twenty five बराबर है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा six zero four eight zero zero, ठीक है। इसके आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आ जाएगा। यहाँ पे पहला ऑप्शन क्या दिया है, पाँच दिनों में सेकंडों की संख्या। तो देखिए पाँच दिन में, एक दिन में चौबीस होते हैं, ठीक है, चौबीस घंटे होते हैं, तो five into twenty four into एक घंटे में सेकंड कितने हो जाएंगे, थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, इतने सेकंड हो जाएंगे। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा four three two zero zero zero, यानी कि ये ऑप्शन क्रॉस हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन देखिए क्या है, सेकंड ऑप्शन है एक सप्ताह में सेकंडों की संख्या। तो एक सप्ताह यानी कि एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं, सात दिन होते हैं। तो एक दिन सात दिन, तो यहाँ पे एक दिन में ट्वेंटी फोर घंटे, यानी कि सात इंटू ट्वेंटी फोर कर दीजिए, फिर इंटू कर दीजिए, एक घंटे में सेकंडों की संख्या होती है छत्तीस सौ। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा six zero four eight zero zero, और यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करने पे भी यही आएगा six zero four eight zero zero, यानी कि ऑप्शन कौन सा सही हो गया यहाँ पे, ऑप्शन हो गया यहाँ पे टू सही। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जब ताज़ा मछलियाँ जब ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है तो उनका भार यानी कि उनका वज़न एक तिहाई रह जाता है। सावी ने 2709 किलोग्राम ताज़ा मछली रुपीज़ 27 प्रति किलो की दर पर खरीदी और उन्हें सुखाने के पश्चात 97.5 प्रति किलोग्राम की दर पर बेच दी, तो कुल लाभ हुआ कितना, उनको कुल लाभ हुआ ये बचाना बताना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए उसने कितनी कितनी खरीदी थी, सावी ने 2709 किलोग्राम ताज़ा मछली खरीदी और यहाँ पे कह रहे हैं जब ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है तो उसका भार एक तिहाई हो जाता है, यानी कि आप इसका एक तिहाई कर दीजिए, वन अपॉन थ्री एक तिहाई हो गया। तो जब आप इसको इधर से काट दीजिए, टू थ्री नाइन ज़ा कितना होता है ट्वेंटी सेवन, जीरो का जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यानी कि कितना आ जाएगा नौ सौ तीन आ गया। उसके बाद क्या लिखा है कि सावी ने
दो दो हज़ार सात सौ नौ किलोग्राम ताज़ा मछली सत्ताईस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से खरीदी। तो यानी कि कितने रुपए की खरीदी अब हम लोग समझ लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए सत्ताईस से। जब आप इसे सत्ताईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे seven three one four three. ठीक है, मैं यहाँ पे डायरेक्ट बता रही हूँ कि seven three one four three आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि उन्हें सुखाने के पश्चात 97.5 प्रति किलोग्राम की दर पर बेच दी। तो यहाँ पे सुखाने के बाद कितना आया था? 903 आया था। तो उसने 903 को कितने रुपए, कितने 97.5 प्रति किलोग्राम की दर पे बेचा था। यानी कि आप यहाँ पे 97.5 से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आ जाएगा? जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 88042.5 आ जाएगा। तो उसको कितना लाभ हुआ होगा? सिंपल इसको इससे माइनस कर दीजिए। तो चलिए माइनस कर देते हैं। Eight eight zero four two point five को जब आप माइनस करेंगे seven three one four three, okay, one four three point, okay, यहाँ पे बस इतना ही लिखा है, ठीक है, इतना ही आया था हम लोगों का आंसर। तो इसको माइनस करिए, यहाँ पे पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है, फिर क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा, उसके बाद फिर नौ आ जाएगा, उसके बाद आठ आ जाएगा और फोर आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है, one four eight nine nine point five, जो कि यहाँ पे क्या दिया है, ऑप्शन वन दिया है, one four eight nine nine point five. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन हो जाएगा। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, जूही ने बाईसाइकिल द्वारा सोलह किलोमीटर की दूरी पंद्रह किलोमीटर पर घंटे की चाल से, स्कूटर द्वारा बीस किलोमीटर की दूरी पचास किलोमीटर पर घंटे की चाल से और कार द्वारा पचास किलोमीटर की दूरी साठ किलोमीटर पर घंटे की चाल से तय की। इन दूरियों को तय करने में लगा कुल समय मिनटों में था, ठीक है, यानी कि आपको जितना भी यहाँ पे समय लगा वो मिनटों में कितना हुआ वो बताना है। तो सबसे पहले आप एक फॉर्मूला ध्यान रखिए जो कि आई थिंक आपको पता होगा। समय का फॉर्मूला क्या होता है? समय का फॉर्मूला होता है दूरी अपॉन चाल, ठीक है, दूरी अपॉन चाल होता है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट क्या दिया था कि जूही ने बाईसाइकिल द्वारा 16 किलोमीटर की दूरी 15 किलोमीटर, यानी कि 16 किलोमीटर की दूरी उसने 15 किलोमीटर में तय की, ठीक है, 15 किलोमीटर पर घंटे की चाल से उसने तय की। तो यानी कि इसको सॉल्व करिए, देखिए 15 से जब आप 16 को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा 1, यानी कि यहाँ पे क्या आ गया 1, वन अपॉन फिफ्टीन। अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए, फिफ्टीन वन ज़ा कितना हो जाएगा, फिफ्टीन प्लस वन यानी कि सिक्सटीन, सिक्सटीन अपॉन फिफ्टीन हो जाएगा। और यहाँ पे आपको समय बताना है मिनटों में, यानी कि आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 60 से मिनट में कन्वर्ट करने के लिए। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, फिफ्टीन फोर सा कितना होता है, सिक्सटी होता है, और सिक्सटी इंटू फोर कितना हो जाएगा, सिक्सटी इंटू फोर करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी फोर मिनट। यानी कि पहला हम लोगों का सॉल्व हो गया कि उसे कितना समय लगा,
सिक्सटी फोर मिनट लगे। दूसरा देखिए क्या दिया है, स्कूटर द्वारा बीस किलोमीटर की दूरी पचास किलोमीटर पर घंटे की चाल से, यानी कि ट्वेंटी अपॉन यहाँ पे फिफ्टी हो जाएगा। ज़ीरो से ज़ीरो कटा इंटू साठ, क्योंकि हमें मिनट में कन्वर्ट करना है, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यानी कि टू इंटू ट्वेल्व कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर मिनट, यानी कि दूसरा भी सॉल्व हो गया, ट्वेंटी फोर मिनट लगे। अब तीसरा देखिए क्या दिया है, कार द्वारा पचास किलोमीटर की दूरी साठ किलोमीटर, यानी कि फिफ्टी अपॉन सिक्सटी करना पड़ेगा, इंटू सिक्सटी, क्योंकि यहाँ पे मिनट में कन्वर्ट करना है, तो ज़ीरो से ज़ीरो कटा, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, फाइव इंटू टेन फिफ्टी, यानी कि कितना निकल के आ गया यहाँ पे पचास मिनट। तो यहाँ पे अब ऐड कर लीजिए सारा समय, कितना कितना निकल के आया है, देखिए निकल के आया है यहाँ पे सिक्सटी फोर निकल के आया है, ट्वेंटी फोर और पचास, तो चार चार आठ का आठ आ जाएगा, पाँच दो सात, सात और छः तेरह, तो कितना निकल के आ गया वन थर्टी एट, जो कि यहाँ पे ऑप्शन दूसरा दिया है, यानी कि कुल समय कितना लगा मिनटों में वन थर्टी एट, जो कि यहाँ पे ऑप्शन टू है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू हो जाएगा। आज की वीडियो में हम लोग इतने ही क्वेश्चन रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर कीजिएगा, और अगर अभी तक कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल है BHCLASSES 123, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।